हलो दोस्तों आप सभी को हमारे प्रवेश्य मसी के नामे जै मसी के स्वगत करते हैं आज फिर से एक और नए वीडियो में दोस्तों आज हम जानेंगे कि एक मसीही को अपने देश का सम्मान कैसे करना चाहिए आप जानते हैं कि आज है 25 जनौरी और कल है 26 जनौरी तो देखा जाए तो आज हमारे देश का सबसे बड़ा उच्सव है एक मसीही को कैसे इसमे भाग लेना चाहिए कैसे अपने देश के तिरंगे का सम्मान करना चाहिए इस वीडियो में आज हम सीखेगे मेरे प्रियों एक मसीही के लिए उसका देश एक परिवार की तरह होता है। उसे निरंतर अपने देश के लिए परमिश्वर से प्रात्ना करते रहना चाहिए। अपने देश की आर्थिक बेवस्था के लिए गरीबी के लिए और सबसे खास बात अपने देश के प्रतियक प् धार के लिए एक मसीह को अपने देश का संबान वैसे नहीं करना चाहिए जैसे कि अन्य लोग करते हैं तो आज आप इसी के बारे में सीखेंगे कि बाइबल इसके बारे में क्या कहती है और क्या बताती है आशा करता हूं कि वीडियो में लास्ट तक बने रहेंगे यदि आप कि चल्डेव को सब्सकराइब नहीं किया है तो सब्सकराइब कर ले और बेल आइकन के घंटी को जरूर प्रेश कर लेंद देखिए हमारे बहु से भाई बहन जो बाइबल को नहीं मांते हैं बाईबल पर विश्वास नहीं करते हैं उनका मानना यह है कि इस्को बारत में अ लेकर और इस बात को बहुत सारे लोग जानते हैं लेकिन फिर भी इलजाम पर इलजाम लगाते जाते हैं इस देश में सबको अधिकार है इस देश के कानून का पालन करने का और बाइबल भी इसका खुलयाम इजाज़त देती है यहां जब हम फश्तिमी थी अध्याइट तीन का एक और दो जब पढ़ते हैं तो यहां पॉलुस लिखते हैं लोगों को सुधी दिला कि हाकिमों और अधिकारियों के अधिन रहे और उनकी आग्या मने और हर एक अच्छे काम के लिए तयार रहे किसी को बदनाम न करे जगडालू न हो पर कोमल सोभागे हो और सब मनुस कि यानि कानून बेवस्था के अनुसार चलना और उसका पालन करना यदि किसी ब्यक्ति को जरुवत पड़ती है तो अपने देश के लिए मर मिटने को भी तयार रहना चाहिए हमें यह नहीं भोलना चाहिए कि यदि देश सुरच्चित रहेगा तो हम भी सुरच्चित रहे आप बुरा मत मानिएगा लेकिन कुछ बाते मैं आपको बताने वाला हूं जो आपको बुरी लग सकती हैं एक सच्चा मसीही एक सच्चा देश भक्त भी होता है इसमें कोई संदे नहीं है यदि आप बाइबल पर विश्वास करते हैं तो आप कभी नहीं सोचेंगे कि हमार कि अपने देश के संविधान का पालन नहीं करता वह एक देश द्रोही है अब ऐसे में कुछ लोग ढोंग करते हैं कि मैं एक सच्चा देश भक्त हूं मैं अपने देश के लिए मर मिटने को तयार हूं लेकिन बाइबल यह सिखाता है कि आप अपने देश के संविधान यान कानून का कितना पालन करते हैं। आप समिधान के बताये नियम पर कितना चलते हैं। जैसे समय समय पर GST टेक्स देना, बिजली चूरी न करना, हमेशा यातयात नियमों का पालन करना, किसी अधिकारी या किसी करमचारी को घूश ना देना इत्यादी। यदि आप इन सारे नि देशों से सबसे महान देश है क्योंकि परमिश्वर ने स्वयंग थॉमस को यानि प्रभु येशु मसीख को इस धर्ती पर भेजा था नहीं तो और भी बहुत सारे देश हैं परमिश्वर नहीं चाहता कि हमारे भारत देश पर कोई विपत्ति या कोई आपत्ति आए इसलिए कि हम अपने भारत देश को पूरे दिल से सल्यूट करते हैं हम सारे मसीही लोग मिलकर इस भारत देश के लिए प्रातना करते हैं कि यहां का बिजली पानी हॉस्पीटर रोड सड़के घर खेत अनाच में विकास हो हमारे बहुत सारे भाई बहन हम मसीही लोगों पर इल्जा कि हम जिस परमेश्वर को मानते हैं वह केवल एक देश कार नहीं है वह सारी स्रिष्टी की रचना करने वाला है हमारा परमेश्वर इस पृत्वी को ही नहीं बलकि इस पूरे ब्रह्मान को बनाने वाला है अब लोग आपस में लड़कर भिड़कर अलग-अलग देश बाट तो यह कहना गलत होगा कि हिंदु का इसवर अलग है मुस्लिम का इसवर अलग है और इसाइक आई तो मेरे प्रियों यह चोटा सा संदेश था जो मैं आपको बताना चाहता था मिलेंगे फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी को जय मसीकी